हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। आज की हम इस वीडियो में पुनः AITT में पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे। इसके पहले हमने एक और वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस किया था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल पे विजिट करके उस वीडियो को देख सकते हैं, उससे काफ़ी कुछ जानकारी आपको मिलेंगी और पुनः आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज के अपने महत्वपूर्ण प्रश्नों को। चलिए देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न है, सेल्फ टेपिंग स्क्रू तीन प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं सेल्फ टेपिंग स्क्रू होते क्या हैं, ठीक है। तो सेल्फ टेपिंग जो स्क्रू होते हैं वे यहाँ पे जहाँ वहाँ पे प्रयोग किए जाते हैं जहाँ असेंबली में बहुत पतले सेक्शन के सीट मेटल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और यह तीन प्रकार के होते हैं जैसे कि क्वेश्चन में मेंशन किया गया है। और ये तीन प्रकार कौन-कौन से होते हैं ये जान लीजिए, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, ये तो मेंशन किया गया है। और कौन-कौन से होते हैं तो होता है पहला self tapping sorry thread forming, thread forming, दूसरा होता है थ्रेड कटिंग, और तीसरा जो होता है वह होता है सेल्फ पियर्सिंग। ये तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरफेस की क्वालिटी के कारण होने वाली त्रुटि को माइक्रो जियोमेट्रिकल त्रुटि कहते हैं। जो भी हम, क्या होता है, जो हमारा माइक्रोमीटर होता है उसमें माप लेते समय हमें अलग-अलग प्रकार की त्रुटि देखने को मिलती है। जैसे कि कभी-कभी टेम्परेचर कम या ज़्यादा हो जाता है तो उसमें भी आपके मेजरमेंट में अंतर आ जाता है, ठीक है। माप आपकी कम या ज़्यादा हो सकती है, इसलिए 20 डिग्री स्टैंडर्ड तापमान, तापमान जो है बत, अ, होना चाहिए माप लेने के लिए किसी भी ये प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट से, ठीक है। इससे ज़्यादा होगा तब भी आपकी माप कम या ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं मेटल क्या होता है, जो होता है अगर ज़्यादा हीट होता है तो थर्मल एक्सपेंशन उसके कर, इसके अंदर एक गुण होता है जिसके कारण उस आपकी माप क्या हो सकती है, ज़्यादा होगी, ठीक है। और कम होगा तो उसमें माप कम बता सकता है। कभी-कभी क्या होता है कि कंटेक्ट एरर, जैसे कि उसमें होता है कि आपके मेजरिंग टिप्स जो होते हैं उसके ऊपर, उसके ऊपर अगर धूल के कण वगैरह पड़े हो तो उसमें कंटेक्ट एरर होता है, ठीक है। उसी प्रकार से ऑब्जर्वेशन एरर होता है, ठीक है, फटीग एरर होता है। तो ये अलग-अलग प्रकार के एरर होते हैं कुछ जो हमारे अलग-अलग प्रकार के प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट में देखने को मिलते हैं। तो उम्मीद है आपका ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड नंबर है, बेंड फाइल अलग-अलग फाइलों के सेगमेंट होते हैं। बेंड फाइल एक्चुअली क्या होता है, एक स्टील का ब्लॉक होता है बेंड ऐसे, जिसपे अलग-अलग प्रकार की फाइल का छोटा-छोटा सेगमेंट जो है इस पर फिक्स किया जाता है। चलिए नेक्स्ट है, ये स्पेशल फाइल के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, जब असेंबली में नट का उपयोग नहीं कर सकते तो मशीन स्क्रू का प्रयोग करते हैं, यानी कि ऐसी असेंबली जहाँ पे नट का प्रयोग संभव ना हो तो वहाँ पे हम मशीन स्क्रू का प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थ्रू तथा ब्लाइंड होल की मैप माप लेने के लिए थ्री पॉइंट इंटरनल माइक्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बोर गेज के डायल पर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज ग्रेजुएशन अंकित होती है। नेक्स्ट है, माइक्रोमीटर को साफ करने के लिए कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग करते हैं। कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग, जिसे हम सीटीसी कहते हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग इलेक्ट्रिक से इलेक्ट्रिक की शॉर्ट सर्किट से लगने वाली आग को बुझाने के लिए भी किया जाता है। इसे हम पायरिन भी कहते हैं। चलिए ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपलिंग का मुख्य उद्देश्य घूमने वाले उपकरणों के दो भागों में जोड़ना होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, क्रो बार को प्राई बार के नाम से भी जाना जाता है। क्रो बार होता है क्या एक्चुअली, यह एक प्रकार का लीवर आप कह सकते हैं, जैसे कि इसमें इस प्रकार से एक से होता है, थोड़ा सा ये मुड़ा हुआ होता है, ठीक है, सॉरी ऐसे होता है, ठीक है। और ये क्या होता है, एक सिरा इसका थोड़ा सा ये ऐसे मुड़ा हुआ होता है, यही सिरा यहीं पे क्या करते हैं हम, यहाँ पे कोई लोड है मान लीजिए कि ऐसे, ठीक है, तो इसको यहाँ से हम लगा करके उठाते हैं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, जब जल द्वारा एल्युमिनियम का ऑक्सीकरण होता है तो हाइड्रोजन बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइप के एक सिरे को बंद करने के लिए प्लग का यूज किया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गियर्स को आश्रय देने के लिए थ्रस्ट बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेज एलाई स्टील के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, ग्राइंडिंग अलाउंस 0.2 से लेकर के 0.5 मिलीमीटर तक होता है। ग्राइंडिंग के लिए जो अलाउंस दिया जाता है 0.2 से 0.25 तक दिया जाता है। नेक्स्ट है, अच्छी सरफेस फिनिश प्राप्त करने के लिए ग्राइंडिंग व्हील की बैलेंसिंग की जाती है। अच्छी सरफेस फिनिश प्राप्त करने के लिए ग्राइंडिंग व्हील की बैलेंसिंग की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल ड्रिल को पकड़ने के लिए चक का प्रयोग किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी आई एस के अनुसार भी ब्लॉक चार प्रकार के होते हैं, जैसे कि single level, single groove, single level double groove, single level double level double groove और एक आपका पेयर वाला होता है, ठीक है। तो ये चार प्रकार के आपके वी ब्लॉक होते हैं। ये ए और बी ग्रेड में पाए जाते हैं। ए ग्रेड वाला अधिक परिशुद्ध होता है और यह स्टील का बनाया जाता है, हाई ग्रेड के स्टील का, और बी ग्रेड वाला कम परिशुद्ध का होता है, 300 मिलीमीटर तक का पाया जाता है और ये कास्ट आयरन का बनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, पैरेलल ब्लॉक ग्रेड ए और बी में पाए जाते हैं, इसमें भी ए ग्रेड वाला होता है जो अधिक परिशुद्ध होता है। नेक्स्ट है, सरफेस प्लेट तीन ग्रेड में पाए जाते हैं, कौन कौन से, एक, दो और तीन, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हैंड वाइस की लंबाई, ठीक है, जो हैंड वाइस होती है वो छोटे कंपोनेंट्स को पकड़ने के लिए प्रयोग की जाती है, जैसे कि आपका रिवेट हो गया, स्क्रू हो गया, उनको पकड़ने के लिए हैंड वाइस हमको यूज करते हैं और यह 125 से 150 मिलीमीटर तक साइज़ में उपलब्ध होती हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो आज की वीडियो में हमने कवर किए हैं। और वीडियो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।